जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हर माह शुक्ल पक्ष के चंद्रमा बढ़ते बढ़ते माह की अंतिम तिथि तक पूर्ण रूप में आ जाता है, अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है और वो तिथि पूर्णिमा तिथि कहलाती है। ये चैत्र मास चल रहा है और इस चैत्र मास की पूर्णिमा तिथि 27 अप्रैल को है। इसके अलावा 27 अप्रैल को दो और महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। पहली तो इस दिन हनुमान जयंती है, इस दिन हनुमान जी का जन्म उत्सव मनाया जाता है। दूसरा, इस दिन जो पूर्णिमा तिथि है, इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने अपनी सखाओं के साथ रास लीला की थी, जिसको महारास के नाम से जाना जाता है। अब ये दिन मंगलवार का दिन है और हनुमान जयंती का मंगलवार के दिन होना एक बहुत ही शुभ संयोग है। इसके अलावा इस दिन कुछ ऐसी खास तिथियां भी हैं जो इस दिन को बहुत महत्वपूर्ण बना रही हैं। तो तुला राशि वाले लोगों के लिए ये दिन कैसा रहेगा, इस पूर्णिमा तिथि पर आप क्या खास कर सकते हैं, किस तरह से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, इस हनुमान जयंती के दिन आप किस तरह से हनुमान जी को प्रसन्न कर सकते हैं, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। अगर हम इस दिन की तिथि नक्षत्रों की बात करें तो देखिए, पूर्णिमा तिथि है और इस दिन स्वाति नक्षत्र रहेगा, सिद्धि नाम का योग बनेगा, साथ में त्रिपुष्कर योग भी बन रहा है जो बहुत ही उत्तम योगों में से एक योग माना जाता है। चंद्रमा इस दिन तुला राशि में है, यानी आपके लग्न में चंद्रमा बैठे होंगे। मेष राशि में सूर्य है, मेष राशि में ही बुध हैं, मेष राशि में ही आपके राशि के स्वामी शुक्रदेव हैं। अब इन योगों का प्रभाव भी इस दिन रहेगा। एक तो हनुमान जयंती का जो दिन होता है ये हिंदू धर्म में बेहद खास महत्व रखता है। मंगलवार के दिन हुई तो बेहद खास हो गई। हनुमान जी की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति को सब जीवन के सभी संकटों से मुक्ति मिलती है, जीवन में सुख शांति होती है। और अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि ग्रह का अशुभ प्रभाव हो तब तो हनुमान जी की पूजा विशेष तौर से आपको ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि हनुमान जी की पूजा करने से शनि पीड़ा से मुक्ति मिलती है, शनि की समस्याएं दूर होती हैं, नकारात्मक ऊर्जा भागती है, भूत प्रेत जैसी जो बाधाएं होती हैं ये भी खत्म हो जाती हैं। इसलिए इस दिन हनुमान चालीसा का पाठ किया जाता है, बजरंग बाण का पाठ किया जाता है। इन चीज़ों से हनुमान जी बेहद जल्दी प्रसन्न होते हैं और मनोवांछित फल की प्राप्ति कराते हैं। तो पहले हम राशिफल के बारे में जान लेते हैं कि ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा। लग्न में आपके में चंद्रमा बैठे हुए हैं और चंद्रमा जो है वो इस दिन अपनी पूर्ण सोलह कलाओं से परिपूर्ण है। और जो प्रथम भाव होता है वो हमारे व्यक्तित्व को दर्शाता है, हमारे व्यवहार को दर्शाता है। तो ये दिन आपके लिए चंद्रमा की जो चांदनी है उसके समान आपके दिन ये बिखेरने वाला होगा। आप अपने व्यापार को नई गति देने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। कोई नई प्लानिंग आप कर सकते हैं, किस तरह से आप अपने व्यापार को आगे लेकर जा सकते हैं, क्या और नई चीज़ें आप उसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो क्या बदलाव कर सकते हैं जिससे चलकर आपके व्यापार की गति बढ़े, आप अच्छी तरह से अपने व्यापार को चला पाएँ। इस राशि के जो लोग मार्केटिंग का काम करते हैं वे फ़ोन पर कोई बड़ी डील फाइनल कर सकते हैं इन दिनों में, तो उनके लिए भी अच्छा समय रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी ये दिन अच्छा रहने वाला है। पारिवारिक जीवन अच्छा होगा, जीवन साथी के विचार बड़े सराहनीय होंगे। आज आप उनके किसी विचार से बड़े प्रभावित हो सकती हैं। लव लाइफ में थोड़ी सी परेशानी ज़रूर हो सकती है, वहाँ थोड़ा सा आपको ज़रूर सावधानी रखनी है। बाकी परिवार में आपके माता पिता की, आपके घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, उनकी सेहत अच्छी बनी रहेगी। आज के दिन आपकी किसी बड़ी बहन का सहयोग आपको प्राप्त होगा। ये कामकाज के सिलसिले में होता है, हो सकता है किसी आ, कोई आप ज़रूरी प्लानिंग कर रहे थे या कोई काम आपका अटका हुआ था तो उन चीज़ों के लिए भी उनका सहयोग आपके लिए प्राप्त हो सकता है। तो कार्यों में सफलता मिलने का ये दिन है। दाम्पत्य जीवन ठीक रहेगा, सेहत भी आपका ठीक, आपकी ठीक रहेगी। और जो ये जो योग बना है, त्रिपुष्कर योग है, मंगलवार का दिन है, सिद्धि योग भी इस दिन बना हुआ है। तो अगर किसी कामकाज को आप शुरू करना चाहते हैं, आप कोई नई कोई नींव रखना चाहते हैं, मकान की नींव आपको रखनी है या आपको अपनी कोई दुकानदारी शुरू करनी है, तो इस दिन आप कर सकते हैं, क्योंकि इस दिन जो योग बने हैं वो बेहद उत्तम है। और देखिए पूर्णिमा तिथि है, साथ में हनुमान जयंती भी है, तो इससे उत्तम दिन तो हो ही नहीं सकता। अब जानते हैं कुछ ज़रूरी उपायों के बारे में, क्योंकि हनुमान जयंती के दिन कुछ उपाय अगर आप करते हैं तो अपने धन कारोबार में आने वाली बाधाओं को दूर कर सकते हैं। और ये जो पूर्णिमा तिथि होती है ये माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय होती है। माँ लक्ष्मी की ये प्रिय तिथि है जो कि धन संबंधी सभी समस्याओं से मुक्ति दिलाती हैं, आर्थिक स्थिति को मजबूत करती हैं। तो उनसे जुड़े हुए भी कार्य आप इस दिन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम हनुमान जी के उपाय के बारे में जान लेते हैं। हनुमान जयंती के शुभ अवसर पर आप सुबह के समय जब हनुमान जी की पूजा करते हैं तो चमेली के तेल का दीपक आप जलाएं, यानी एक दीपक में चमेली का तेल दें और उसमें दो लौंग भी डाल सकते हैं और तब आप हनुमान जी की प्रार्थना करें। हनुमान जी को अगर आप चोला चढ़ाते हैं तो बहुत ही उत्तम रहेगा। साथ में ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और पूरे परिवार के साथ बैठकर करें तो हनुमान जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा और इन हनुमान जी के उपायों को करने से निश्चित रूप से आपके सभी संकट दूर होंगे। अब जानते हैं हम पूर्णिमा तिथि के उपाय।
पूर्णिमा तिथि पर अगर आप धन से संबंधित समस्याओं से ग्रस्त हैं तब आप क्या कार्य कर सकते हैं? तो शाम के समय जब चंद्र उदय हो तो चंद्र उदय होने पर आप थोड़ा सा कच्चा दूध लें, उसमें थोड़ी सी चीनी डालें, थोड़ा सा चावल डालें और चंद्रमा को अर्घ्य दें। अर्घ्य देते समय आपको चंद्र मंत्र का जप करना है, या आप लक्ष्मी मंत्र का जप भी कर सकते हैं, लेकिन चंद्र मंत्र का जप करेंगे, ओम चंद्रमा से नमः, इस मंत्र का जप करें तो धीरे धीरे आपकी धन संपत्ति समस्याएं दूर होने लगेंगी। इसके अलावा लक्ष्मी जी के लिए भी ये दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि लक्ष्मी की कृपा हो तो जीवन में सभी कुछ अच्छा होता है, सुख आता है, धन आता है, परिवार में सुख समृद्धि बढ़ती है। तो माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप इस दिन कुछ एक ऐसा उपाय कर सकते हैं कि आप ग्यारह कौड़ियाँ ले सकते हैं और उन ग्यारह कौड़ियों को लेकर आप हल्दी से उनका तिलक करें और माँ लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर दें पूर्णिमा के दिन। फिर अगले दिन सुबह उठकर उन कौड़ियों को उठाएं, लाल कपड़े में बांधें और अपनी तिजोरी में या जहां आप अपना पैसा रखते हैं, धन रखते हैं, वहां आप इसको रख देते हैं। माना जाता है कि इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहती है और धन की कभी कमी नहीं रहती है। आप चाहें तो हर पूर्णिमा के दिन इस कार्य को दोहरा सकते हैं। पुरानी कौड़ियों को निकालें और नई कौड़ियाँ आप रख दें, इससे हमेशा आपके घर परिवार में बरकत बनी रहती है। तो इस दिन का आप इस तरह से लाभ उठा सकते हैं। बाकी हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हर माह शुक्र।